डियर स्टूडेंट्स, आज ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में जो डिजीज सेक्शन है उसका लास्ट टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। ये हमारा लेक्चर नंबर टेन हो जाएगा इस टॉपिक का, डिजीज का। आ, हम लोग सारे डिजीज देख चुके हैं, आज फंगल डिजीज को देखा जाए। फंगल डिजीज को देखने से पहले थोड़ा सा हम लोग फंजाई के बारे में समझते हैं। फंजाई के बारे में कुछ बेसिक बातें जो आपको जाननी चाहिए वो ये है कि फंजाई यूकैरियोटिक सेल के बने होते हैं। पहले भी आपको बताया है कि यूकैरियोटिक सेल कैसे सेल होते हैं, थोड़ा एडवांस सेल होते हैं जिनमें न्यूक्लियस मेम्ब्रेन बाउंड होता है, ट्रू न्यूक्लियस होता है, और साथ साथ यूकैरियोटिक सेल में ढेर सारे मेम्ब्रेन बाउंड मतलब मेम्ब्रेन से घिरे हुए सेल ऑर्गेनल्स भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे लिखा है कि ये जो यूकैरियोटिक सेल है, फंजाई के सेल की बात हम लोग कर रहे हैं, इनमें क्या होता है, सेल कॉन्टेंट्स सेल वॉल, इनमें सेल वॉल होता है। सेल मान लो फंजाई का सेल है तो इसके चारों तरफ से एक कवर होगा किसका, सेल वॉल का। अब ध्यान रखना है कि ये अलग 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 स्पीसीज में फंजाई के सेल वॉल अलग अलग मटेरियल का हो सकता है। ठीक है ना, वो मटेरियल कौन कौन से हो सकते हैं, तो कुछ फंजाई में वो काइटिन हो सकता है सेल वॉल का मटेरियल, और कुछ फंजाई में सेलुलोज हो सकता है जिसको हम लोग फंगल सेलुलोज बोलते हैं। तो आपको याद रखना है कि फंजाई का सेल वॉल या तो काइटिन का बना होगा या फिर फंगल सेलुलोज का बना होगा। चलो अब फिर देखा जाए कि फंजाई का जो बॉडी है वो कितने सेल का होता है। तो अब नंबर तो नहीं बताएँगे हम लोग, लेकिन हम लोग बोलेंगे कि फंजाई का बॉडी मल्टी सेलुलर होता है, मतलब मेनी सेल से, बहुत सारे सेल से बना होता है। ठीक है ना, फंजाई के न्यूट्रिशन की बात करो, पोषण की बात करो, कैसे अपना फूड लेते हैं, तो फंजाई हेटेरोट्रॉपिक होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि फंजाई के जो सेल हैं इनमें क्या एब्सेंट रहता है, इनमें क्लोरोफिल एब्सेंट रहता है, ये नहीं रहता है क्लोरोफिल नहीं। इसके चलते क्या होता है, ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं, मतलब अपना फूड खुद से नहीं बना पाते हैं, और तब अपने फूड के लिए ये क्या होते हैं, तो दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं। ठीक है ना, अब ये जो हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है ये भी दो प्रकार का फंजाई में होता है। कई सारे फंजाई हैं जो सेप्रोट्रॉपिक होते हैं। सेप्रोट्रॉपिक का मतलब हुआ कि कई सारे ऐसे फंजाई के स्पीसीज हैं जो कि dead and decaying carbonic material से, सड़े गले पदार्थों से अपना फूड लेते रहते हैं। ठीक है ना, और करे कई सारे ऐसे फंजाई के स्पीसीज हैं जो पैरासाइटिक नेचर के होते हैं, मतलब दूसरे लिविंग बॉडी के अंदर में रह के नहीं, अब तब क्या करते हैं, वहां से अपना फूड एब्जॉर्ब करते रहते हैं। तो मोड ऑफ़ न्यूट्रिशन हो गया ये। अब चलो, कहता है कि फंजाई के कई सारे स्पीसीज ह्यूमन बींग्स के लिए बेनिफिशियल होते हैं, लाभदायक होते हैं, नहीं, और कई सारे स्पीसीज तो हार्मफुल भी होते हैं, हानिकारक भी होते हैं। जैसे हम लोग मशरूम खाते हैं, नहीं, तो मशरूम क्या है, एक टाइप का फंजाई है, ये हमारे लिए बेनिफिशियल है, फूड के फॉर्म में यूज कर रहे हैं। कई सारे ऐसे एंटीबायोटिक्स हैं जो हम लोग कहां से ऑब्टेन करते हैं, कहां से प्राप्त करते हैं, कई फंजाई से प्राप्त करते हैं। जबकि हमारे में फंजाई कई सारे डिजीज भी कॉज करता है, नहीं, हमारे में क्या प्लांट में भी कई सारे डिजीज फंजाई कॉज करता है। तो हम लोग human health and disease chapter जो देख रहे हैं, इसमें fungal डिजीज में हमको क्या देखना है, तो fungal डिजीज में हमको सिर्फ एक डिजीज कवर करना है, वो है ring worm, जिसको आप दाद कहते हैं, नहीं, जिसको हम लोग दाद कहते हैं। चलो, तो देखा जाए कि इस ring worm का, दाद का कॉजेटिव एजेंट कौन सा है, नहीं, किसके चलते होता है, कौन से कौन से पैथोजन के चलते होता है। आप याद रखिएगा कि इस ring worm के तीन पैथोजन होते हैं, माइक्रोस्पोरम, एपिडर्मोफाइटन और ट्राइकोफाइटन। आप आप शॉर्ट में एम ई टी मेट याद रखिएगा, नहीं, ring worm के लिए मेट पैथोजन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मेट एम हो गया माइक्रोस्पोरम के लिए, ई हो गया एपिडर्मोफाइटन के लिए और टी हो गया ट्राइकोफाइटन के लिए। ऐसे याद रह जाएगा, नहीं, पैथोजन। अब आते हैं कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, कैसे ये पैथोजन एक हेल्दी ह्यूमन बॉडी में एंटर करते हैं। कहता है कि इसके भी कई तरीके हैं, जैसे डायरेक्ट कांटेक्ट से ये क्या हो सकता है, ट्रांसमिट हो सकता है। ध्यान रखना है कि ring worm highly contagious disease है, बहुत तेजी, हाईली इंफेक्शियस डिजीज है, मतलब बहुत तेजी से संक्रमण फैलने वाला या संक्रमित करने वाला डिजीज है, नहीं। तो डायरेक्ट कांटेक्ट से कोई अगर मान लो कि संक्रमित व्यक्ति है, उसके बॉडी में हम अगर टच करते हैं तो वहां से हमको इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरा क्या है कि कोई अगर इन्फेक्टेड पर्सन है, संक्रमित व्यक्ति है, उसका हम लोग क्लोथ्स शेयर करते हैं, टॉवल शेयर करते हैं, नहीं, उसका टॉवल क्लोथ वगैरह यूज करते हैं तो हो जाएगा इन्फेक्शन। कई बार तो कॉम्ब, कंघी वगैरह जो है अगर इन्फेक्टेड पर्सन का यूज करते हैं तो भी इन्फेक्शन या ट्रांसमिशन पैथोजन का हो जाता है। ध्यान रखना है कि ये जो फंजाई हैं ये सॉइल में भी मिलते हैं, तो सॉइल से भी क्या हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है। नंगे पांव सॉइल में चलने से कई बार इनका इन्फेक्शन हो जाता है, नहीं, फार्मर्स में ये इन्फेक्शन जो है सॉइल से ज्यादा देखा जाता है।
ठीक है, चलो अब अफेक्टेड ऑर्गन कौन कौन सा है? नहीं तो जब कोई भी ring worm होता है तो सबसे ज्यादा जो अफेक्टेड ऑर्गन होता है वो होता है स्किन। और आपको ध्यान रखना है कि स्किन तो हमारे बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है, ये भी आप याद रखिए, ये स्किन बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है, नहीं ये कवर करता है पूरे बॉडी को। कहता है कि इस किस इसके किसी भी पार्ट में इंफेक्शन फंजाई का हो सकता है। साथ साथ जो नेल्स हैं, नेल्स हैं मेनली मेनली पांव के नहीं लेग्स के, कई बार तो हैंड के भी जो नेल्स हैं उनमें क्या होता है, इंफेक्शन हो जाता है। नहीं तो अफेक्टेड ऑर्गन में स्किन हो गया और नेल्स हो गए। सिम्टम्स क्या क्या है, कैसे पता चलता है कि ring worm हो गया है? तो कहता है कि appearance of dry scaly lesions on skin, मतलब स्किन के ऊपर में सूखे नहीं पपड़ी वाले छोटे छोटे घाव जैसे बन जाते हैं। ठीक है, और ध्यान रखना कि ये घाव जो बनते हैं ये लगभग लगभग एक सर्कल में बनते हैं, गोले गोला रिंग में बनते हैं, ये रिंग के फॉर्म बनते हैं, तभी तो इसका नाम ring worm पड़ा भी है। और ऐसे रिंग में ऐसे जो लीजन्स होते हैं, घाव होते हैं, उनमें बहुत खुजली होती है, इंटेंस इचिंग बोलते हैं, अत्यधिक खुजली होती है। ये क्या है, इसका सिम्टम है। नहीं अब मान लो कि अगर ये डिजीज हो गया है तो इसका ट्रीटमेंट कराएंगे, नहीं ट्रीटमेंट जो है उसमें डॉक्टर के एडवाइस से हम लोग मेडिसिन लेते हैं। ट्रीटमेंट में डॉक्टर के एडवाइस से हम लोग मेडिसिन लेते हैं। प्रिवेंशन का तरीका क्या है, नहीं प्रिवेंशन कैसे करेंगे, बचेंगे कैसे हम लोग इस डिजीज से, ठीक है। तो प्रिवेंशन करेंगे, जो भी जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है उससे उससे थोड़ा सा दूर रहेंगे, उसके डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं रहेंगे, नहीं उसका क्लॉथ वगैरह कॉम वगैरह शेयर नहीं करेंगे। सॉइल वगैरह की बात है तो स्लीपर पहन के, चप्पल पहन के, शूज पहन के। ये तो हम लोग fungal डिजीज को देख रहे थे। अब एक बात समझो, human health and disease chapter के डिजीज पार्ट को हम लोग टेन स्मॉल लेक्चर्स में बांट करके अभी देख चुके हैं। आ, क्या करें आप कि आप लिख करके इसको ठीक से याद कर जाइए, बार बार इसका रिवीजन करिए। अगले लेक्चर में हम लोग इसी चैप्टर का, human health and disease chapter का जो दूसरा पार्ट है इम्यूनिटी, उसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, वो थोड़ा सा ज़्यादा टेक्निकल टॉपिक है, उसको धीरे धीरे हम लोग पढ़ेंगे। आप एक काम करिए, आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास अभी ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि हम लोग इस तरह से वीडियो क्लासेस शुरू किए हुए हैं, तो थोड़ा सा आप हेल्प करिए उनका। जो भी साथ पढ़ने वाले हैं उनको आप बताइए कि वो लोग अपना नंबर जो है और बैच टाइम हमको व्हाट्सएप कर दें या फिर मैसेज कर दें, उनको भी हम ग्रुप में ऐड कर देंगे। बाबू जो जिस चलते कोरोना डिजीज चलते लॉकडाउन को हम लोग फेस कर रहे हैं, ध्यान रखो वो घट नहीं रहा है, रुक भी नहीं रहा है, लगातार बढ़ ही रहा है। तो आप ख्याल रखिए कि कभी भी कोई भी आदमी इसके इन्फेक्शन में आ सकता है। बेहतर है कि लॉकडाउन का पालन करिए, घर में रहिए और सुरक्षित रहिए। घर वालों को भी ये बात जो है वो ठीक से आपकी ड्यूटी है, आप उनको बताते रहिए, समझाते रहिए, ठीक है। आ, फिर कल हम लोग इम्यूनिटी टॉपिक को नए लेक्चर के साथ स्टार्ट करते हैं। Thank you.